तुम्हाइप पूलिवार्टुणाइब करते हैं, ये चालिस वे ब्राड कास्ट है, और हर दिन हम अंगरेजी और हिंदी की ब्राड कास्ट करते आए हैं, तो ये असी ब्राड कास्ट हो गई है कुल मिला के और हमने यही भाव प्रग्ट करना चाहा कि एक तो इन प्रस्ततियों को देखते हुए यही हम सब लोगों को कहना चाहते थे कि भाई डरने की कोई बात नहीं है जो तुम्हारे अंदर जो सचमुच आतम बल है इसको इस्तमाल करना इस समय कितना जुरूरी है क्योंकि लोग तरह थे की बातें करते हैं और सुरूर से ही हम इन बातों को लेकर के बैठ जाते हैं अपने दिमाग में इन बातों को आने देते हैं यह नहीं हम कभी कहते हैं कि भाई यह क्यों कह रहे हो या क्या प्रमान है तुम्हारे पास प्रमान नहीं मांगते हैं जैसे किसी ने कह दिया वैसे हम से विकार कर लेते हैं ठीक है कोई मजाक की बात हो कोई चुटकला हो कोई मजाक कर रहा हो या किसी ने कोई बात कह दी ज्यादा बातं का असर नहीं पड़ता है कुछ बात होती हैं जिनका बहुत ज्यादा असर पड़ता है और वो ऐसा घर कर लेते हैं हमारे अंदर फिर उससे बहे पैदा होता है और मनुष यह जानने की कोशिश करता है कि क्या हो रहा है क्या कि बहे में सबसे पहरे बहे में क्या होता है अब जब कमरे के अंदर बत्ती जली हुई है और सब कुछ प्रकाश में है तो कोई अगर आवाज भी हो तो आदमी उस तरफ देखेगा क्या है और अगर कुछ नहीं दिखाए देगा तो उसको तसल्ली हो जाएगी पर तु वही बात अगर अंधेरे कमरे में हो कमरा अंधेरा है कमरे में और कुछ नहीं दिखाए दिता है और कोई अवाज हो तो मनुष्ट को यह लगेगा जो आदमी वहाँ बैठा हुआ है उसको यह लगेगा कि क्या थी क्या चीज थी किसने अवाज की और क्योंकि जब वह अंधा बन जाता है डर से तो वह कुछ भी कर देगा कुछ भी अपने दिमाग में ले आएगा किसी भी हैं आप कही है जो यह कहते हैं कि तुम ऐसा नहीं करोगे ऐसा नहीं करोगे तो नर्क की बात करते हैं तो नर्क से लोगों दर आते हैं और क्या कहते हैं थोड़ी बहुत जो आप लिशमत की स्वर्ग की बात करते हैं कि तुम ऐसा करोगे ऐसा करोगे जो जाओगे पर सबसे बड़ा स्वरक और सबसे बड़ा नरक यहां है, इस पर स्बीप है, लोग कितने परेशान हो रहे हैंसर में, नरक है उनके लिए, कई लोग हैं जो अपने घर बीज नी जा सकते, बिचारों के लिए खाने के लिए कुछ नहीं है, रहने के लिए कोई जेगए नहीं ह जो कुछ भी हैं उनके लिए कुछ भी नहीं तो इससे बड़ा नरक क्या हो सकता है और यहां स्वर्ग भी है जो अपने अंदर इस बात को समझ ले कि उसके अंदर क्या विराजमान है इसकी जिंद्गी क्या है तो जिसने ये जान लिया जिसने ये पहचान लिया उसके लिए स्वरग है क्योंकि जिस मनुश्य ने ये जान लिया कि ये सिर्फ मैं यहां किसी एकसिडेंट के वज़े से नहीं हूँ पर यहां मैं हूँ और जो यहां हूँ मैं कुछ कर सकता हूं मैं अपने जीवन को सफल बना सकता हूं मैं अपने हिर्दे को आभार से भर सकता हूं मैं इस जीवन का असली आनन जो हिर्दे से लिया जाता है जो एक ऐसी चीज को जानके लिया जाता है जो तुम्हारे अंदर व हैं इसको परमानन कहते हैं वो तुम्हारे अंदर है और जब तुम उसको जाओं जाओंगे जर उसको पहचान जाओंगे तो तो म Bears ये सारी चिंताइं जह न ये आवाज आ रही है ये तो दन नहीं होगी पर दन बत्ती यहां से आई इसलीए आई यह बात सफश्ट हो जाती है तो फिर मनुष्य को डरने की जर्ड़त नहीं है फिर मनुष्य को भतकने की जर्ड़त नहीं अभी तो मनुष्य भतक रहा है अब लोग इस बात यह बात कहते हैं कि जो जिसने जाना नहीं वो भटक रहा है परूंतु भटकने का मतलब क्या हुआ कैसे भटक रहे हैं तो कैसे भटक रहा है वह बहार से भल थे लिख रही है यह नहीं कि इदर जा रहा है उदर जा रहा है पैसे तो बहुत लोग हैं जो इदर जा रहे हैं उदर जा रहे हैं पर उन्तु अंदर का भी भटकना होता है उसको यह नहीं मालूम है उसको सूझ नहीं रहा है कि घट अंधियारा नैन नहीं सूझे ग्यान का दीप जड़ाय दिजो रहें गुरुपया ज्ञान का दीप जगाए दी जोरे गुरुपया लागू नाम लखाए दी जोरे। गहरी नदिया अगंभै धर्वा खेही के पार लगाए दी जोरे। गुरुपया लागू नाम लखाए दी कि इसमें भाव है कि मेरे साथ क्या हो रहा है कि इस नदी में इस भफसागर की नदी में बहुत अगंब है धर्वा बहुत तेजी से ध्रिवार Chra oh अब तेजी से धार चल रही है उसका अभ्याहर क्या हुआ कि मैं उसमें भै जाओंगा उस एतनी इतनी तरीकिसे चल रही है वो दूप जाओंगा ले जाएगी तो क्या हम कभी अपने जीवन में सोचते हैं जब हम चलते हैं अपने घर से किसी भी काम के लिए चलते हैं तो क्या हम सोचते हैं कि ये इस नदी में पैर रख रहे हैं और ये बहुत गहरी है और इसमें धार भी बहुत तिफ्र चल रही है और मेरे को खे करके पार कर दो मैं इसमें तैर नहीं सकता तो समझने की बात है भटक तो रहे हैं हम पर अंदर भटक रहे हैं समझ में नहीं आता है क्यों है मैं अब ख्याल भी नहीं आता है लोगों को ख्याल भी नहीं आता है और मैं किसी को डराने की बात नहीं कर रहा हूं कि हमारा किसी धर्म से लेना देना नहीं है मैं धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ हम तो स्वर्ग की बात करते हैं तो हम कहते हैं स्वर्ग भी यहाँ है नरक की बात करते हैं तो कहते हैं नरक भी यहाँ है और अगर तुम उस नरक से छुटगारा पाना चाहते हो तो उसकी भी विधी तुमारे पास है उसकी भी विधी संभव है और अगर तुम स्वरग में जाना चाहते हो तो वो भी संभव है वो भी तुम होरे अंदर है परन्तु कभी हम ये सोचते नहीं है ये सारी चीजें को ये बसाता है तो बड़ी अच्छी लगती है हाँ जी स्वरग जाना चाहते हो क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम भटक रहे हैं कभी किदर जाते हैं कभी किदर जाते हैं कभी किसी से पूछते हैं कभी अब यह तो अगर मैं यह आप से कहूं कि आप भिकारी हैं तो आप कहेंगे नहीं हम विकारी नहीं हैं हमारे पास तो पैसा है पर आप विकारी हैं कैसे विकारी हैं मैं बताता हूं आप अपने बच्चों से भीग मांगते हैं बच्चे आप से भीग मांगते हैं आप बच्चों से भीग मांगते हैं किस की भीग मांगते हैं किस चीज की भीग मांगते हैं मेरा नाम रोशन करना अच्छा बच्छा बनना सफल होना इस जिन्दगी के अंदर पढ़ाई लिखाई पढ़े प्रेम से करना ताकि तु बड़ा राजा मेरा राजा बेटा बन सके ये भीक मांगते हैं बीबी से भीक मांगते हो क्या कि सब कुशल मंगल रहे आरंद से रहे पतनी तुम से भीक मांगती है क्या भीक है वो कि सब कुशल मंगल रहे, तुम अपनी नौकरी अची तरीके से करो, तुम कहीं भठको ना, सब ठीक रहे, यह वो मांगती है, बड़े-बड़े नेता, जब election का time आते हैं, तो नागलिकों से भीक मांगते हैं, जब अपना काम करना होता है, तो नागलिक बड़े-बड़े ने पर घमंड इतना है कि कोई इस बात को स्विकार करने के लिए तयार नहीं है कि हां हम मांग रहे, अब जो उस बनाने वाले से भीक मांगे, वो तो मैं समझ सकता हूं, जो दानी है, जो असली दानी है, जो असल में कुछ दान भीक कर सकता है, जिससे कि हमारा भला हो, तो ऐसे से दान मांगना कोई खराब बात नहीं है, जिससे भीक मांगना कोई खराब बात नहीं है, पर तो ऐसी चीज़ से भीक मांगना, जो अगर भीक भीक दे, उससे हमारा भला नहीं होगा, तो ये क्या मांगना हुआ, ये कैसे मांगना हुआ, इसका क्या तुक बनता है, यही हम मांगते हैं, देने की शम्ता होनी चाहिए, पर क्या दे सकते हैं, आप एक मनुष्ट, दूसरे मनुष्ट को क्या दे सकता है, तो एक मनुष्ट, दूसरे मनुष्ट को अपना प्यार दे सकता है, इज्जद दे सकता है, उसकी बात समझ सकता है, उसकी बात सुन सकता है, ये भी तो उपहर हैं, और ये तो हम किसी से मांगते भी नहीं हैं, पर तो ये किसी को देना, कितना अच्छी बात, कितनी अच्छी बात है, और लेने वाले के लिए भी संदर बात है और देने वाले के लिए भी संदर बात है कुछ चीज़ें देखिए कुछ चीज़ें होती हैं संसार के अंदर जैसे पैसा जितना आप देंगे लोगों को उतना ही आपका कम होगा जितना आप देंगे उतना ही आपका कम होगा परन्तु कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जितना आप देंगे उतना ही बढ़ेगा प्यार एक ऐसी चीज़ है कि जितना आप देंगे वो और बढ़ेगा इज्जत एक ऐसी चीज़ है कि जितनी ही आप देंगे वो और बढ़ेगी और भड़ेगा पर यह माया की जितनी माया का क्या कानून है जितना आप देंगे उतना ही आपका कम होगा कि उतना ही आपका कम होगा किसी को कपड़े देंगे उतना ही कपड़े आपके कम होगे जूते देंगे जूते उतना ही जूते आपके कम होगे आप किया कहते हैं यह जो सारी चीजें हैं जितना देंगे उतना इकाम होगा और वो जो चीज है जो अंदर की चीज है जितना देंगे वो उतना बढ़ेगा तो यह अगर समझ में आ गई बात तो इससे कितनी चीजें पलट सकती हैं हमारे जहां न रख था वहां स्वर्ग बन सकता है अब लोग हैं लग जाते हैं अब यह क्या हो रहा है क्या हो रहा है थोट छोटी सी भी बात होती तो उसे गवरा जाते हैं कि मेरे को कोई पसंदम करता अ कि मेरे को कोई नहीं पूछता है सब मरे से नफरत कर रहे हैं तुम प्मों कब गए ऍुमको क्या मालूम कि वह क्या सुच रहा रहत तुम बढ़े दे उसके लिए सोच रहे हो और वो क्या सोच रहा है तुमको क्या मालूं वो सोच रहा है कि उसके पैसे कैसे बढ़ेंगे वो सोच रहा है अपनी गर्ल्फ्रेंट के बारे में अपने बॉइफ्रेंट के बारे में तुम्हारे बारे में कौन सोच रहा है तुम्हीं सोच रहा है पर लोगों को बत्ती बुजी हुई है और क्या कहते हैं यह मन भाग रहा है भाग रहा है कभी किदर की तरफ जाता है कभी किदर की तरफ जाता है यह हो जाएगा वो हो जाएगा मैं कहीं की नहीं रहूंगी मैं कहीं का नहीं रहूंगा मैं ऐसा हो जाएगा इस सारी वही बाते हैं बैठे बैठे सब कुछ पकता रहता है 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 वही बीरवल की बात मेरे को बार बार याद आती है एक बार अकवर ने बीरवल से कहा कि बीरवल मुझे पांच बेफकूफ लोग लाओ तो बीरबने का जहां पर न मैं खोजना पड़ेगा पता नहीं कहां मिलेंगे का नहीं मेरे को पांच बेफकूफ लोग चाहिए तो बीरबने का यह भी अजीब अजीब बातें करते रहते हैं रादशाओ पर ख्यार उनका आदेश है कि पांच बेफकूफ आदमी लाने है तो मैं चाहता हूं खोजता हूं तो एक आदमी देखा कहां खोजू मैं तो बीरबन जाई रहा था रोड पे तो देखा एक आदमी पैर ऐसे हिला रहा जबीन पर लेटा हुआ गड़े में गिरा हुआ लेटा हुआ और पैर ऐसे ऐसे हिला रहा और हाथ ऐसे रखा हुआ हाथ ऐसे रखा हुआ दोनों तो बीरबन उसके पास किया भी तो कर क्या रहा है का जी मैं घर से चला था मेरी बीवी ने कहा था कि खिड़की के लिए हमारी जो खिड़की है घर में उसके लिए पड़ा लाना है उसके लिए कपड़ा लाना है और वो खिड़की इतनी चाड़ी है तो अब मैं उट नहीं सकता हूं मैं गिर गया अब उठने ही सकता हूं क्योंकि इस जो नाप है अगर मैं इधर उधर करूं तो यह इधर उधर हो जाएगा तो इसलिए मैं नाप को तो मैंने यहीं कहीं रखावा है और मैं उठने की कोशिश कर रहा हूं इसलिए मेरे पैर चल रहे हैं पीर ने का ठीक है एक पहला वाला बेफ़कूफ आदमी तो मिल गया दूसरा खोज रहा है काम भी लेगा तो पहले वाले को तो उसने का कि कल आना मेरे पास मैं तेरे से बात करना चाहता हूँ दूसरा वाला खोजी रहा था वीरवल इधर देखा कि एक आदमी अपने गदे पर आ रहा है और बड़ा सा क्या कहते हैं बोज जो गदे पर होना चाहिए वो उसने अपने सिर पर रखा हुआ है और खुद गदे पर बैठा हुआ है तो उसने का भाई तू क्या कर रहा है का जी मेरे को मेरे गदे से बहुत प्रेम है और मैं नहीं चाहता हूँ कि जो बोज मैं उठाओं ये गदे पर हो तो मैं क्योंकि मेरा प्रेम है गदे से तो मैं उठा रहा हूँ उसका बोज तो प्रेवल ने का ये दूसरा बेफूफ म जो पिल गया क्योंकि वो गधे बैठा है और उसने अपने सिर पर बोज लिया हुआ है तो तो इसका भी और गजों उसने सिरु पर दिया हुआ हुआ है पर वो सोच रहा है कि नहीं होगा तो शाम के टाइम हो गया था अंधेरा भी होने लगा तब विर्वन ने का कहा खोजू मैं तो देखा एक आदमी एक क्या कहतने हैं लाइट थी जो सड़क के किनारे लाइट होती में तो उसके नीचे वो कुछ खोज रहा है तो उसने का भी क्या कर रहे हो का जी मैं अंगूठी खोज रहा हूँ का कब खोई अंगूठी कहा खोई अंगूठी कहा मैं जंगल गया था आज और जंगल में अंगूठी को गई मेरी तो भीरवल ने का जंगल में खो गई है तो जंगल में खो जो यहां किया खोज रहे हो कब जंगल में लाइट थो रही है यहां लाइट है इसलिए मैं यहां खोज रहे हो तो पीड़ं ने का ठीक है ये तीसरा बेफकूफ भी मेरे को मिल गया पांच बेफकूफ की बात थी थी हंसता हुआ दूसरे दिन बीवट पहुंचा और का जी आपके बेफकूफ सारे मिल गए पांच बेफकूफ मिल गए पहले की बात पताई तो पादशाह खुब हंसा का हाँ सचमश में ये बेफकूफ है दूसरी की बात पताई का हाँ ये भी बेफकूफ है तीसरी की बात पताई का हाँ ये भी बेफकूफ है पर बीविर ने का चौता कहां, का हजूर चौता तो मैं हूँ, कि मैं आपने मेरे को ये कहा कि जाके बेफकूफ हो को ढूंड़ने में, बेफकूफ हो ढूंड़ने में लगा रहा है, तो चौता बेफकूफ तो मैं हूँ, और आकवर ने का पांच होँ, का हजूर गुस्सा मत पर पांच वे बैफकूफ आप हैं जो आप पांच बैफकूफ हो पर चाहते हैं पर सुनिए इसका क्या मतलब है यह पहला जो बैफकूफ था क्या किसी ने इसको कह दिया कि इतनी वड़ी चाहिए चीज और उसी पर लगा हुआ है क्या नभव है उसका कुछ मालूम नहीं क्य उसको यह बता दिया गया है कि खिरकी इतनी चाड़ी है और इतनी चाड़ी खिरकी के लिए क्या कहते हैं परदा चाहिए कपड़ा चाहिए तो वो उसको लिए वे हैं यह नहीं है कि गिर गया है तो उठ जाए चाहिए उसको वापिस क्योंने जाना पड़े और कोई और ची और सारी दुनिया कर रही है बोज रखावा है अपने सिर पे अपने कंदों पर तूट रहे हैं पर कहरें नहीं नहीं मैं किसी और को यह बोज नहीं देना चाहता हूं अपने पास रखते हूंगा हैं जी और क्या कहते हैं जो तीसरा था वो तो सब के साथ हई है है कहां और ढूंडे कहां कैसे लगेगी हाथ में कैसे आएगा हाथ में कैसे कैसे वो चीज समझ में आएगी जो चीज घट में है उसको कहीं और ढूंड रहा है तो कैसे मिलेगा और जो वो दो बेफ्कूफत हैं जो असरी चीज़ को नहीं जानते हैं, जो नकली को ही क्या कहते हैं, परक मुदे नहीं परखते रहते हैं, तो वह भी बेफुफ हैं, और वो इच्छा करने वाला कि हाँ बेफटूफी क्या होती है, मेरे को यह जाना चाहिए, क्योंकि जो मनुष नरक के बारे में ज्यादा ज जानता है उस उस का क्या होगा वो तो गलस सोच रहा क्या कि सूचना एक उसको है तो स्वरत के बारे में सोचना चाहिए जानना आपको कुछ है तो यह जाना चाहिए कि वू स्वरत और तो अब ये क्या है आखिली इस सीरीज में आखरी वाली ये ब्राड़कास्ट है और अब पप की भी बात आई थी कि ट्रेनिंग हो तो उसके लिए सारी चीज़ें खटा कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि प्रोग्राम भी हमारे हो तो अभी तो लॉक्टाउन है तो अभी आने सकते हैं तो हम सोच रहे थे कि वर्चुल प्रोग्राम हो ताकि हम जैसे यहां हैं बैठे से ससंग सुनाएं और वो पूरा क्या कहते हैं प्रोग्राम हो तो यह हमारी इच्छा है और इसके लिए हम त्यारी करेंगे तो यह जो ब्राड़कास्ट है यहीं यह समाप्त होगी और दिखाये जाएगा और आपके पास आएंगे तो सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत मुश्कार कुशलमंगर रहें और अपना ख्यार रखें